नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? Very good morning to all of you. दोस्तों आज के इस सेशन में irrigation engineering का हम टॉपिक जो पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे DIVERSION HEADWORKS। इससे पहले दोस्तों हम बात कर चुके हैं, कल हमने बात की थी रिवर्स एंड रिवर ट्रेनिंग की। रिवर्स एंड रिवर ट्रेनिंग के अंदर हमने जाना था कि रिवर्स के टाइप क्या-क्या होते हैं और फिर किस तरीके से हमने रिवर्स को क्लासीफाई करते हुए हमने उनको समझा था कि आपको on the basis of their discharge वो कैसे हो सकती हैं थ्रू आउट the year, उसके अंदर पानी फ्लो कर रहा है तो पेरेनियल है, नॉन पेरेनियल है, फ्लैश रिवर है, वर्जिन रिवर है, किस टाइप की रिवर आपके पास है। फिर हमने प्लान व्यू, टॉप व्यू के अकॉर्डिंग वो रिवर कैसी दिख रही है, स्ट्रेट है, मिएंडर कर रही है, ब्रेडेड दिख रही है आपको, इस तरीके से हमने बात की थी। उसकी स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग बात की थी कि वो स्टेबल है या फिर एग्रेडिंग है या फिर डिग्रेडिंग रिवर है, किस प्रकार का रिवर है, इसके बारे में दोस्तों हमने कल बातें की थी। फिर रिवर ट्रेनिंग के क्या क्या पर्पस थे, नेविगेशन, फ्लड कंट्रोल की पर्पस से, सेडिमेंट कंट्रोल, ये हमने पर्पसेस के अंदर इसको डिस्कस किया था। Then <clears throat> आज हम बात करेंगे DIVERSION HEADWORK। DIVERSION HEADWORK के अंदर कैसे आप रिवर से पानी जो है वो कैनाल के अंदर लेके आते हैं, किन स्ट्रक्चर्स का आपको यूज करना होता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आप पढ़ रहे हैं Unacademy पर और जैसा आप सभी को पता है Unacademy is India's largest online learning platform, जहां पर आप तैयारी करेंगे अपने ड्रीम एग्जाम की। और उसके लिए आपको क्या करना है, Unacademy की ऐप के ऊपर जाके अपना गोल सेलेक्ट करना होता है, आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। अगर आप तैयारी कर रहे हैं gate और इंजीनियरिंग सर्विसेज की तो आपका गोल होगा वो। अगर आप तैयारी कर रहे हैं SSC je या स्टेट एई एग्जाम की तो आपका गोल होगा SSC JE and state AE exam. Get subscription पे क्लिक करना है, ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है, कितने ड्यूरेशन के लिए आपको सब्सक्रिप्शन चाहिए, and then you can use the referral code Sandeep double one, जिससे आपको टेन परसेंट ऑफ भी मिलेगा और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलेगा Unacademy प्लेटफॉर्म पर थ्रू आउट द कैटेगरी। आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास आप देख सकते हैं। चलिए let us start. बात करते हैं दोस्तों क्लासेस के स्केड्यूल की। तो सुबह नौ बजे हमारी irrigation engineering, शाम को आठ बजे इसी का प्रैक्टिस सेशन, बारह बजे हमारा ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग जिसके अंदर रेलवे इंजीनियरिंग हम शुरू कर चुके हैं और SSC JE mains point of view से सॉइल मैकेनिक्स हम पढ़ रहे हैं तीन बजे के सेशन के अंदर। Canal HEADWORKS की बात करते हैं या फिर DIVERSION HEADWORK की बात करेंगे तो रिवर का जो पानी है उसे हमें कैनाल में डाइवर्ट करना है, कैनाल के अंदर हमें उसे पानी को प्रोवाइड करना है, तो इसे हम कहते हैं DIVERSION HEADWORK हम बोल देते हैं। Canal HEADWORK का मतलब क्या हो गया, कैनाल का जहां से शुरू हो रहा है, कैनाल जहां से शुरू हो रही है, जहां पर उसका हेड प्रेजेंट है, वहां से हम बात करते हैं। तो कैनाल का हेडवर्क हो गया वो, कैनाल के हेड के ऊपर जहां से कैनाल ओरिजिनेट हुई, शुरू हुई, वहां पर क्या-क्या स्ट्रक्चर्स हम कंस्ट्रक्ट करते हैं जो कि फैसिलिटेट करेंगे, जो कि मदद करेंगे पानी को फील्ड तक लाने में, ताकि कैनाल के अंदर पानी आ जाए। तो वो कैनाल में पानी रिवर से कैसे आया, उन स्ट्रक्चर्स के बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। So in order to divert water from river into the canal, it is necessary to construct certain works on the structure across the river. River जा रही है उसके अक्रॉस, रिवर आपकी इस तरीके से फ्लो कर रही है, उसके अक्रॉस का मतलब ऐसे इस तरीके से, जैसे रोड होती है, रोड को हम क्रॉस करते हैं तो हम कैसे चल रहे होते हैं, we walk across the road, हम उसके अक्रॉस जाते हैं। तो उसी तरीके से ये रिवर ऐसे फ्लो कर रही है अगर, तो इसके अक्रॉस हम जो स्ट्रक्चर्स बनाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, DIVERSION HEADWORK कहते हैं। और जो कैनाल वहां से निकलती है उसे हम क्या बोल देते हैं, यहां से जो कैनाल निकलेगी उसे हम बोल देते हैं ऑफ टेकिंग कैनाल, उसे हम कहते हैं ऑफ टेकिंग कैनाल बोल देते हैं हम यहां पर। The works which are constructed at the head of the canal, यहां पर, यहां पे कैनाल का क्या है, हेड है, तो यहां पर हेड ऑफ द कैनाल पर जो आप वर्क करते हैं, जो वर्क्स कंस्ट्रक्ट करते हैं या जो स्ट्रक्चर आप बनाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, DIVERSION HEADWORK। ताकि ये जो पानी यहां से आ रहा था रिवर के अंदर उसे डाइवर्ट कर दिया जाए किसके अंदर, कैनाल के अंदर। अब अलग-अलग टाइप के DIVERSION HEADWORK हो सकते हैं। आप पानी को स्टोर करें फिर उसके बाद आप डाइवर्ट कर दें उसे, या डायरेक्टली आप उसे लेके आएं। तो स्टोर करके फिर आप पानी प्रोवाइड कर रहे हैं या फिर डायरेक्ट डाइवर्ट कर रहे हैं, इधर DIVERSION कर रहे हैं। DIVERSION कर रहे हैं तो आपके पास दो प्रकार के आते हैं DIVERSION HEADWORK। पहला टेम्परेरी रूप से आप उसे कर सकते हैं। टेम्परेरी DIVERSION HEADWORK के अंदर क्या होगा, आप अर्थ की, मिट्टी की एम्बैंकमेंट बना दो, बॉर्डर्स बना दो, बीच रास्ते में पानी फ्लो कर रहा था उसके बीच में बना दो, पानी को उस तरफ से आपने डाइवर्ट कर लिया। कुछ समय के लिए अगर आपको पानी को डाइवर्ट करना है तो ऐसे केस में आप या तो आप कह लीजिए जो आप बनाते हैं यहाँ पर एम्बैंकमेंट या बंड्स जो आप बनाते हैं या स्पर्स जिनको हम बोल देते हैं कि पानी की आपने एक तरीके से एक दीवार बना दी, पानी की नहीं सॉरी सॉइल की आपने या फिर मिट्टी की अर्दन एम्बैंकमेंट एक बना दी जिससे कि आप पानी को डाइवर्ट कर देते हैं। तो ऐसे केस में जब आप बात करें, these bunds are constructed almost every year after the floods because they may be damaged by the floods. Temporary structure है, डैमेज हो जाता है फ्लड के कारण तो दोबारा कंस्ट्रक्ट करना पड़ता है। परमानेंट HEADWORKS जो आपके पास होते हैं, परमानेंट DIVERSION HEADWORK, वो आप परमानेंट स्ट्रक्चर्स बनाते हैं, वियर्स जैसे हो गए, आपके बैराज हो गए, ऐसे स्ट्रक्चर जो कि डैमेज नहीं होते, खराब नहीं होते हैं पानी के कारण या फ्लड के कारण, उन्हें हम बनाते हैं यहाँ पर। In our country, most of the diversion headworks for important canal system are permanent diversion headwork. Permanent ही हम बताते हैं।
साउंड ऐसा कुछ अजीब, अजीब आ रहा है क्या बीच में? चलिए अभी ठीक है, कुछ प्रॉब्लम आई तो आप बता दीजिएगा, थोड़ा एडजस्टमेंट मैंने कर दिया है, इससे बेटर होना चाहिए। देखिए टेम्परेरी DIVERSION HEADWORK की बात करी थी हमने, जो टेम्परेरी स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको बार-बार मेंटेन करना पड़ता है, या परमानेंट DIVERSION HEADWORK जो कि मेंटेन नहीं करने पड़ेंगे, वो चलते रहेंगे, अच्छे से वर्क करते रहेंगे। तो परमानेंट DIVERSION HEADWORK इंडिया में मेजॉरिटी ऑफ द टाइम जो है वो यूज किए जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों वियर की, बात करते हैं बैराज की। The characteristic feature of a barrage is, barrage की अगर हम बात करें, बैराज क्या होता है, तो बैराज जो है वो क्या करता है, the provision of a series of gates across the river for flow regulation. Barrage के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, gate प्रेजेंट होते हैं। सो वियर और बैराज में डिफरेंस क्या है, दो इमेजेस को देखेंगे और वो हमें याद हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। वियर क्या होता है, एक तरीके की आपने दीवार कंस्ट्रक्ट कर दी, रिवर के रास्ते में एक दीवार कंस्ट्रक्ट कर दी जिसके ऊपर से पानी फ्लो कर रहा है, तो वाटर वियर के केस में इसके ऊपर से फ्लो करता है। अगर बैराज की हम बात करें तो बैराज के केस में गेट्स प्रेजेंट होते हैं या इसके नीचे से पानी जो है वो फ्लो करता है। तो पॉन्डिंग जो हम करते हैं, पॉन्डिंग का मतलब क्या हो गया, पानी इकट्ठा कर देना पीछे। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे इस डायग्राम के अंदर, इस फोटो में अगर आप देखेंगे तो पीछे पानी जो इकट्ठा हो जाता है, पॉन्डिंग जो हो जाती है, तो ये पॉन्डिंग किसके द्वारा होती है, वियर के केस में तो आप एक कह लीजिए कि एक बैरियर बना दिया आपने, एक दीवार बना दी पानी के रास्ते के अंदर, तो उसके कारण पॉन्डिंग हुई। और यहाँ पे हम गेट्स का यूज करते हैं, जो पानी को रेगुलेट करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, gate का इस्तेमाल करते हैं। If major part of the entire ponding of a water is achieved by a raised crest, raised crest का मतलब कि ये जो रेज्ड पोर्शन है, अगर आप इसको यहां से देखेंगे, ऐसे क्रॉस सेक्शन में यहां से देखेंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा। तो ये raised crest, top most portion को क्रेस्ट बोल देते हैं। तो ज्यादातर पानी जो पॉन्डिंग करवाई आपने वो क्रेस्ट को रेज करने के कारण कराई आपने, तो आप इस बैरियर को, इस रुकावट को क्या बोलते हैं, वियर बोल देते हैं। इसी के तरह जो पॉन्डिंग कराता है, लेकिन चेंज क्या है यहां पर, पानी को पीछे इकट्ठा कर रहा है, चेंज क्या है कि यहां पर गेट्स प्रेजेंट होते हैं और इन gate की मदद से आप रेगुलेट कर सकते हो कि कितना पानी आगे जाने देना है। इसीलिए आप इसे रिवर रेगुलेटर भी कहते हैं, इसे आप बैराज या फिर रिवर रेगुलेटर कहते हैं। आवाज सही नहीं आ रही। से देखेंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा। तो ये raised crest, top most portion को क्रेस्ट बोल देते हैं। तो वियर के केस में तो आप एक कह लीजिए कि एक बैरियर बना दिया आपने, एक दीवार बना दी पानी के रास्ते के अंदर। चलिए, वियर और बैराज हमें समझ में आ गया। अब कल हमने बात की थी रिवर जो है वो अपने कौन-कौन से स्टेज में एग्जिस्ट करती है। कल हमने टाइप्स ऑफ रिवर की बात की थी, तो on the basis of location में हमने समझा था कि जब रिवर अपने हिली स्टेज के अंदर है या रॉकी स्टेज के अंदर है, वहां पे हमने बात की थी इंसीजन रिवर्स की, तब <clears throat> हमने वहां पे देखा था कि वहां पर वेलोसिटी बहुत ज्यादा रहती है, स्लोप बहुत ज्यादा होता है। जब रॉकी स्टेज में, हिली स्टेज में रिवर होती है तो वहां पर स्लोप बहुत ज्यादा रहता है, वेलोसिटी जो है वो बहुत ज्यादा रहती है, तो वहां से कैनाल आप लेके आ पाए पॉसिबल नहीं है। वहां पे रॉक्स के अंदर इरोजन कम होता है, हालांकि वहां पर सेडिमेंट्स कम होते हैं, लेकिन वहां से कैनाल ला पाना इतना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वहां पे इतना सूटेबल अमाउंट ऑफ डिस्चार्ज भी नहीं मिल पाता एक पर्टिकुलर जगह से आपको। तो रॉकी स्टेज में पॉसिबल है नहीं, उससे नीचे आ जाते हैं। आप यहाँ पे बात करेंगे ये आपका हिल है तो यहाँ से जो पानी आ रहा है रॉकी स्टेज है, यहाँ पे पॉसिबल है नहीं। फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे बोल्डर्स, ग्रेवल, सिल्ट, सैंड सब कुछ यहाँ पर मौजूद है। तो जैसे ही यहाँ पर आएगा पानी, यहाँ पे आने के बाद सेडिमेंट का अमाउंट जो है यहाँ से वो बढ़ जाएगा, सेडिमेंट का अमाउंट बढ़ेगा और इन बोल्डर्स के नीचे भी पानी जो है वो फ्लो हो रहा होगा, या फिर ऐसे कह लीजिए सब सरफेस फ्लो हो रहा होगा, सब सरफेस, सरफेस के नीचे भी पानी जो है यहाँ पर फ्लो हो रहा होगा इन बोल्डर्स के नीचे, तो वो भी यहाँ पर प्रेजेंट रहेगा। तो लार्ज सब सॉइल फ्लो जो है बोल्डर रीजन के अंदर होगा, क्योंकि परमिएबिलिटी यहाँ पर ज्यादा होती है, बोल्डर्स हैं यहाँ पर, बड़े बड़े पत्थर हैं यहाँ पर, तो ऐसे केस में कैनाल हेडवर्क यहाँ बनाया जा सकता है, यहाँ पे बनाया जा सकता है। उसके बाद आ जाता है एलुवियल या फिर जो आपके फ्लड प्लेन्स होते हैं वहां पर। तो जब फ्लड प्लेन्स में हम आ गए, ये आपका हिल था, हिल से बोल्डर स्टेज, बोल्डर से फ्लड प्लेन्स में आ गए, यहाँ पे आप कैनाल हेडवर्क्स बना लीजिए और फिर यहाँ से आगे फर्दर आप जो है लेके जा सकते हैं उसे। डेल्टा स्टेज की अगर हम बात करें, जब पूरी की पूरी रिवर जो है वो बिल्कुल सी में जाके मिलने वाली है, तो वहां जाके बनाएंगे तो पॉसिबल नहीं है। क्यों क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि अगर आप पूरी अर्थ को अगर आप देखेंगे तो इनके एलिवेटेड पॉइंट्स, जो सबसे हाईएस्ट पॉइंट है, सबसे हाईएस्ट जो हाइट के ऊपर प्रेजेंट है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे है हिल, हिल के टॉप से चलते जा रहे हैं, रिवर ऐसे आ रही है और फिर धीरे धीरे चलते चलते वो कहां पर पहुंच गई, यहाँ पे आपका सी था, तो सी में जाके वो रिवर मिल गई। अब क्या ये पॉसिबल है कि आप इस पॉइंट पे जब यहां पर डेल्टा रीजन बन जाता है, डेल्टा रीजन में आके आप क्या कर पाए, यहां से कैनाल जो है वो लेके जा पाए? नहीं लेके जा पाएंगे ना, क्योंकि जैसे हम बोलते हैं ना मीन सी लेवल, तो मीन सी लेवल का जो एलिवेशन है वो जीरो है, डेटम मानते हैं हम उसे, उसी के रेफरेंस में बाकी सारे पॉइंट्स का हम लेवल जो है वो लेते हैं या रिड्यूस लेवल हम कंसीडर करते हैं। तो जब आप सबसे नीचे वाले पॉइंट पे अगर चले गए तो वहां से आप पानी ऊपर की डायरेक्शन में कैसे लेके आ पाएंगे? तो डेल्टा रीजन के अंदर पॉसिबल नहीं है कि आप वहां से कैनाल जो है लेके जा पाए। लेकिन फिर भी अगर कुछ दूरी की अगर हम बात करें, यानी कि आप उस डेल्टा रीजन के आसपास के एरियाज की बात करें या कुछ सर्टेन किलोमीटर्स की भी अगर हम बात करें, तो डेल्टा रीजन में आने के बाद बहुत ज्यादा सेडिमेंट आ जाता है इसके अंदर, तभी तो डेल्टाज यहाँ पर फॉर्म हुए। बहुत ज्यादा सेडिमेंट आने के कारण वहां पर फिजिबल नहीं है कि आप कैनाल हेडवर्क्स जो हैं वो आप बनाएं, नॉट सुटेबल हो जाता है। क्लियर? डैम एक तरीके का लार्ज रिजर्वायर हो गया जिसके अंदर बहुत सारा पानी स्टोर कर सकते हैं और वहां पर और भी फंक्शनैलिटीज हो सकती है, नेविगेशन की हो सकती है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन हो सकता है वहां पर।
तो ये बात तो डिसाइड हो गई कि कहां पर Canal Headwork बनेगा। जब रिवर है, रॉकी स्टेज में नहीं बना सकते, डेल्टा स्टेज में नहीं बना सकते, बोल्डर में बना सकते हैं, एलुवियल स्टेज के अंदर हम उसको बना सकते हैं, तो वहां पे बनाएंगे हम। अब एक DIVERSION HEADWORK के अंदर क्या-क्या कंपोनेंट होते हैं इनको आप एक बार ध्यान से देख लीजिए, फिर इन्हीं को बार-बार रिपीट करते जाएंगे और जब तक ये टॉपिक खत्म होगा तब तक हमें वो अच्छे से याद हो जाएगा। अब आप ये देखिए, आपको सबसे पहले क्या दिख रहा है, रिवर जो है वो इस डायरेक्शन में फ्लो करेगी, रिवर इस डायरेक्शन में फ्लो करेगी तो आपने यहां पर गाइड बैंक्स बना रखे हैं। गाइड बैंक का मतलब क्या हो जाएगा, जो पानी को इधर ले आएंगे, गाइड करके लाएंगे कि पानी इस तरफ आ जाओ, तो ये गाइड बैंक्स हो गए आपके पास। यहां पे आपने क्या बनाए, मार्जिनल बंड्स बना दिए। मार्जिनल बंड्स या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि आपने बॉर्डर्स बना रखी हैं। क्यों बना रखी हैं? क्योंकि रिवर का पानी जब आ रहा है, रिवर के पानी के रास्ते में आप क्या बना रहे हो, एक ऑब्स्ट्रक्शन बना रहे हो, एक रुकावट बनाने जा रहे हो। जब यहां रुकावट बना दोगे तो पीछे अपस्ट्रीम डायरेक्शन में रिवर के अंदर पानी का लेवल राइज करेगा। जब पानी का लेवल राइज करेगा अगर, तो आपने रिवर के रास्ते में जब कोई स्ट्रक्चर बना दिया, वाटर लेवल यहां पे राइज करेगा तो इस वाले जो एरिया है ये फ्लडेड हो जाएंगे। यहां पर वाटर लेवल राइज करेगा, पानी जो है आगे इधर भी जाएगा, इधर भी जाएगा। तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, मान लीजिए यहां से एलिवेटेड जगह है, उठी हुई जगह थी, यहाँ पे, यहाँ भी कुछ कह लीजिए इस तरीके से एलिवेटेड जगह थी, उठी हुई जगह थी, तो इसके बीच में आपने क्या कर दिया, इसको पानी को एनक्लोज कर लिया। यहां से ऐसे बॉर्डर्स बनाते बनाते या फिर बाउंड्री एम्बैंकमेंट बनाते बनाते आप हाईएस्ट वाले पॉइंट्स जो उनको ज्वाइन कर दो। मान लीजिए यहां से कोई हिल का पार्ट आ रहा था तो वहां तक ले जाके आप ऐसे ज्वाइन कर दो। इस तरफ से भी आप देखोगे तो इस तरीके से ज्वाइन कर दो आप यहाँ पे। तो अब जो भी पानी आएगा वो इसके बीच में रुक जाएगा ऐसे। यहाँ पर, यहाँ पे पीछे से पानी आ ही रहा था, इधर जो है एलिवेटेड जगह थी, उठी हुई जगह थी, कोई हिल था यहाँ पे मान लीजिए इस तरफ, तो वहां तक ज्वाइन करा दिया, और जहां पे नहीं था वहां पे आपने ये बॉर्डर या एम्बैंकमेंट जो है ये आपने बना दी। तो इनका काम ये हो गया। गाइड बैंक्स क्या कर रहे हैं, पानी को इस तरफ गाइड करके लेके आ रहे हैं, इस तरफ उसको डाइवर्ट कर रहे हैं। जब यहां पर पानी आ जाएगा तो आपने क्या बनाया, वियर बनाया। अब ये पूरा जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये क्या दिख रहा है, वियर बना दिया आपने, पानी के रास्ते के अंदर एक रुकावट बना दी, वो क्या बन गया, वियर बन गया। अब इस वियर के अंदर दो पोर्शन, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, इस वियर को दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। कौन से दो पार्ट के अंदर, बीच में एक वॉल बनाई, डिवाइड करने के लिए क्या किया, एक बीच में Divide Wall बना दी। Divide Wall बनाने के कारण क्या हो गया, एक पोर्शन इधर आ गया, एक पोर्शन इधर रह गया। तो इस तरफ वाले को हम बोलते हैं वियर प्रॉपर या नॉर्मल वियर। क्या बोलते हैं इसे हम, नॉर्मल वियर या फिर वियर प्रॉपर हम उसे कहते हैं। यहां पे आप देखेंगे, दोबारा से इसको देखते हैं तो आप ये देखिए कि जब पूरा वियर था उसको दो पार्ट में डिवाइड किया, किसकी मदद से किया, Divide Wall की मदद से कर दिया। जब दो पार्ट्स में हमने इसको डिवाइड कर दिया तो जो राइट साइड वाला जो पोर्शन बचा, बड़े साइड वाला, ये है नॉर्मल वियर कहते हैं इसे, या फिर आप इसे कहते हैं वियर प्रॉपर या मेन वियर कहते हैं। तो इसे हमने वियर प्रॉपर कहा।
इस तरफ वाला जो आपके पास है इसे हम बोलते हैं यहां पर अंडर स्लूइस पॉकेट। एक पॉकेट बन गई यहां पर इतनी सी। अब थोड़ा सा थ्री डी इमेजिनेशन यहां पर जरूरी है। एक यहां पर क्या बन गई आपके पास, पॉकेट बन गई। इस पॉकेट को हम कहते हैं अंडर स्लूइस पॉकेट कहते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, अंडर स्लूइस पॉकेट कहते हैं हम इसे। Under sluice portion of weir, crest level जो इसका होता है लोअर होता है than that of this weir. अगर इस पॉइंट को दोबारा से मैं समझूं, हालांकि आगे भी हम इसको समझेंगे दोबारा जब इंडिविजुअली इस कंपोनेंट को पढ़ेंगे, तो इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि यहां जब आप खड़े होके देखेंगे, जब आप यहां खड़े होके ऐसे देख रहे हैं तो ये वाला पोर्शन जो है आपको नीचा दिखेगा एज कंपेयर टू ये वाला पोर्शन। इधर वाला उठा हुआ होगा, ऊपर होगा। ऐसे देख लीजिए इस तरीके से कुछ। तो ये वाला जो पोर्शन है ये ऊपर रहता है, ऊंचा रहता है, इधर वाला पोर्शन थोड़ा नीचे रहेगा। क्यों रहेगा यहां पर? ये वाला पोर्शन जो आपके पास होगा ये नीचे इसलिए होगा, और थ्री डी में थोड़ा सा देखेंगे तो ऐसे मान लीजिए इनको, आप ऐसे कुछ समझ सकते हैं कि ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन नीचे है, ये वाला पोर्शन नीचे है, वो वाला पोर्शन थोड़ा उठा हुआ है। तो जब वो वाला पोर्शन अगर उठा हुआ है तो जब पानी आएगा यहां से तो पानी पहले कौन से पोर्शन में आएगा, ये नीचे वाली जगह पे पानी पहले आएगा एज कंपेयर टू ऊपर वाली जगह के। तो नीचे वाली जगह में पहले आएगा और यहां से हम क्या कर लेंगे, कैनाल को इस तरफ, कैनाल में पानी इसका लेके चले जाएंगे। तो जब पानी आ रहा है तो इसका फ्लोर जो है वो नीचे एज कंपेयर टू इसका, तो पानी पहले इस पे आएगा, इस तरफ आएगा, इस पॉकेट में आ जाएगा, इस पॉकेट से पानी हम इस कैनाल के अंदर ले जाएंगे यहां पर, और इसके अंदर यहां नीचे पियर्स बने हुए होंगे यहां पर, या फिर आप कह लीजिए पिलर बने होंगे जिनके बीच में गेट्स भी होंगे। आप चाहें तो जब पानी ज्यादा आ जाए तो उन गेट्स के थ्रू पानी भी इधर निकाल सकते हैं। और यहां पर ये अंडर स्लूइस पॉकेट होती है ना, ये गहरी भी होती है, नीचे भी होती है, तो जिसके कारण क्या हो जाता है कि पानी यहां आएगा, इस पॉकेट में रुक जाएगा। इस पॉकेट में रुकने के बाद सेडिमेंट्स यहीं सेटल हो जाते हैं, जो सिल्ट के पार्टिकल है वो यहीं सेटल हो जाएंगे, ऊपर ऊपर से पानी जो वो यहां से निकल जाएगा। यानी कि कुछ इस तरीके से होगा। ये आपका अंडर स्लूइस पॉकेट बनी यहां पर, और इस अंडर स्लूइस पॉकेट के अंदर पानी स्टोर हो गया।
और यहां से कैनाल हम ले रहे हैं, तो जो भी नीचे सेडिमेंट पार्टिकल सेटल हो जाएंगे यहां पे आके, पहले पानी फ्लो कर रहा था उसके अंदर टर्बुलेंस था, यहां आके उसको थोड़ा सा रिलेटिवली, रिलेटिवली इसके कंपैरिजन में यहां पे थोड़ा सा उसको टर्बुलेंस कम मिलेगा, तो पार्टिकल यहाँ सेटल हो जाएंगे। जब यहाँ सेटल हो जाएंगे तो ऊपर ऊपर से तो हम पानी ले ही रहे हैं, और जब सिल्ट यहाँ ज्यादा हो जाए तो यहाँ वाले gate होते हैं यहाँ पर, इन gate को आप ओपन कर दो, इनके थ्रू आप सिल्ट जो है यहाँ पे बाहर निकाल सकते हैं। उठा हुआ इस तरफ वाला इसलिए रखते हैं ताकि जब पानी ज्यादा आ जाए यहां से, उठा हुआ हम इसलिए रखते हैं, आपके पास इस तरीके से कुछ स्ट्रक्चर है अगर, अब आप पीछे से देखेंगे इसको, अगर उस तरफ से आप देखेंगे तो ये वाला पोर्शन आपको थोड़ा नीचे नजर आएगा as compare to this portion. ये वाला पोर्शन नीचे होगा ना, जब पानी उधर से आ रहा है तो इसके ऊपर से तो निकल नहीं पाएगा क्योंकि पहले इधर जगह मिल रही है उसको। आप एक ऐसे वॉल इमेजिन कर लीजिए, एक दीवार है जो एक तरफ से ऊंची है और दूसरी तरफ से नीची है, हालांकि इसका जो सरफेस है वो भी ज्यादा होगा यहाँ पर, इसके ऊपर वाला जो फ्लोर है, तो क्रेस्ट पोर्शन आप कह लीजिए। बस इमेजिन करने के लिए एक वॉल इमेजिन कर सकते हैं, एक तरफ से नीचे एक तरफ से ऊपर है। तो पानी पहले कहां से आएगा, इस तरफ से आएगा। जब इस तरफ से पानी आएगा तो यहां पर ये अंडर स्लुइस पॉकेट बनी हमारे पास, और इस अंडर स्लुइस पॉकेट के अंदर हमने कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये पॉकेट बना रखी है। कैनाल को हम लेके गए यहां से, यहां से कैनाल ऐसे बाहर जा रही है, तो कुछ जगह यहां पर मिल रही है जिस पर सेडिमेंट पार्टिकल्स जो है यहां पर सेटल हो सकते हैं, और फिर इन सेडिमेंट पार्टिकल्स को यहाँ गेट्स के थ्रू इस तरफ वापस हम बाहर निकाल लेंगे। पानी जो है वो उधर से आ रहा था ऐसे, और अगर कम पानी भी आएगा, मॉनसून सीजन जब नहीं है, बारिश नहीं हो रही है, जब डिस्चार्ज रिवर के अंदर बहुत कम है या फिर ड्राई वेदर के दौरान हम बात कर रहे हैं, तो तब अगर कम डिस्चार्ज भी आ रहा है तो वो पानी इसके ऊपर से ना निकल के पानी पहले कहां जाएगा, इस तरफ जाएगा, इस पॉकेट में जाएगा, इस अंडर स्लुइस वाली पॉकेट में जाएगा। तो यहां से हम कैनाल के अंदर पानी जो है डाइवर्ट कर देंगे। अगर अमाउंट ऑफ वाटर बहुत ज्यादा आ रहा है तो आप यहां पर जो गेट्स होते हैं उनको भी ओपन कर दीजिए, वहां से पानी चला जाएगा। बहुत ज्यादा आ रहा है वो तो इनके ऊपर से भी यहां से पानी जो है वो फ्लो करता ही रहेगा। ठीक है, ये बात हो गई हमारी अंडर स्लुइस पॉकेट की। अंडर स्लुइस पॉकेट यहां पर थी, अंडर स्लुइस पॉकेट के अंदर से पानी हम कैनाल में दे रहे हैं। अगर इस तरफ भी कैनाल होती तो यहां पे भी एक पॉकेट बनाते हम, यहां पर इस तरफ भी कैनाल अगर जाती, हमने अभी एक तरफ दिखा रखी है ऑफ टेकिंग कैनाल, अगर इस तरफ भी जाती तो यहां पे भी हम बना लेते।
ये मेन मेन बातें होगी जो कंपोनेंट है। Fish Ladder जो होती हैं तो फिशरीज के लिए फिश जो है वो फूड के सर्च में या फिर एक प्रॉपर एनवायरनमेंट के सर्च में वो अपस्ट्रीम से डाउनस्ट्रीम, डाउनस्ट्रीम से अपस्ट्रीम जो है वो ट्रेवल करती हैं। उनको दिक्कत ना आए, fish life, aquatic life effect ना हो ऐसे स्ट्रक्चर बनाने की वजह से, तो हम Fish Ladders भी हम प्रोवाइड करते हैं। एग्रेडिंग रिवर्स कौन सी होती हैं जो जाके सिल्टिंग कराती है, डिपॉजिट करा देती है मटेरियल को, कल की क्लास में हमने बात की थी। Main cause of meandering, meandering क्यों होती है, मिएंडरिंग किस कारण से होती है? Turbulence generated by excess of river sediment during the floods, इसके कारण रिवर जो है वो अपना ऐसे कर्व जो है चेंज करती हुई जाती है। वियर की बात की हमने, तो वियर में हमने बोला क्या होता है, वियर एक ऑब्स्ट्रक्शन है, रुकावट है, जिसके कारण आप क्या कर सकते हो, पानी को पीछे स्टोर कर सकते हो, पॉन्डिंग करवा सकते हो। हो भी सकता है कि वियर के ऊपर गेट्स हों, लेकिन जरूरी नहीं है। इन जनरल हम बोलते हैं कि वियर जो है वो कैसा होता है, एक मैसनरी स्ट्रक्चर जो कि आपके पानी के रास्ते में ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर दी। वियर को तीन टाइप से क्लासीफाई करते हैं, मैसनरी वियर वर्टिकल ड्रॉप के साथ, रॉक फिल हो सकता है जिसके एप्रन हो, स्लोपिंग करते हुए एप्रन हो यहाँ पर, या फिर concrete weir with a downstream slope. तो वियर के अंदर सबसे पहले वियर विद वर्टिकल ड्रॉप, सीधा पानी जो है उसके थ्रू गिरेगा, यहाँ पर बहुत पुराने टाइप का वियर होता है। Rock fill weir with sloping apron, इस तरीके से यहाँ पर स्लोपिंग एप्रन्स बनाए हुए हैं हम यहाँ पे, और बीच बीच में इसके अंदर हमने कोर वॉल्स भी कंस्ट्रक्ट कर रखी है ताकि ये जो रॉक फिल है इसको वो सपोर्ट कर पाए। यहाँ वॉल कंस्ट्रक्ट कर दी, इसमें रॉक फिल कर दिया, यहाँ कंस्ट्रक्ट कर दी, इसमें रॉक फिल। तो स्लोपिंग एप्रन हमारे पास होते हैं, तो ये रॉक फिल वियर भी होता है। Concrete weir with downstream glacis, glacis का भी मतलब क्या हो जाएगा, एक कर्व्ड वाला स्लोप आप यहाँ पर प्रोवाइड कर देते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर भी कंक्रीट का ग्लेसिस जो है वो हम प्रोवाइड करते हैं। मेन मेन आपको बस पता होना चाहिए, डेफिनेशन पता होनी चाहिए वियर क्या होता है और बैराज जो है उसके अंदर डिफरेंस जो है वो क्या है। यहाँ पर बैराज के अंदर गेट्स होते हैं, इसीलिए इसे रिवर रेगुलेटर भी बोलते हैं। Difference between barrage and weir जो है वो क्वालिटेटिव है। इन द फॉर्मर यानी कि बैराज के अंदर gates provide the larger part of ponding, while the latter the crest carries most of the ponding. Barrage में पानी स्टोर किया जाएगा gate की मदद से, रिवर जो, जो आपका वियर है, वियर के अंदर खुद वो वियर स्ट्रक्चर जो है वो करेगा। नेक्स्ट, अब एक एक करके कंपोनेंट्स को हम पढ़ेंगे। रिवर ट्रेनिंग, रिवर ट्रेनिंग क्या होती है इसके बारे में तो ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। River training works are required near the weir sites in order to, किस लिए कि पानी जो आ रहा था, रिवर ट्रेनिंग क्यों कर रहे हैं, पानी जो आ रहा था उसको हम यहाँ पर डाइवर्ट कर पाए। यहां से पानी इधर वाले एरिया को, यहां पर जो एरिया प्रेजेंट है, क्योंकि हमने यहां पर स्ट्रक्चर बना दिया रिवर के रास्ते में, तो उसके कारण इधर वाले एरियाज फ्लडेड ना हो जाएं, इनके लिए हम क्या करेंगे, यहां पर स्ट्रक्चर बना रहे हैं हम, स्पर्स बना रहे हैं या फिर ग्रोयन्स बनाएंगे हम यहाँ पर। तो गाइड बैंक्स रहते हैं आपके पास, एक तो पानी को गाइड करके इस डायरेक्शन में यहाँ पे लाने के लिए, मार्जिनल बंड्स बनाते हैं हम ताकि इधर वाले एरियाज जो हैं वो फ्लडेड ना हो जाए, पानी जो है आउट फ्लैंक ना कर जाए, बाहर ना आ जाए यहाँ पर। स्पर्स या ग्रोयन्स ये भी हम बनाते हैं यहाँ पर। तो गाइड बैंक्स की बात हो गई, मार्जिनल बंड्स की बात हो गई कि जो एक्स्ट्रा पानी या Afflux बोलते हैं हम, Afflux का मतलब क्या हो गया कि पानी बह रहा था और आपने बीच में रोक दिया उसको, तो अपस्ट्रीम साइड में पीछे की डायरेक्शन में जो पानी का लेवल राइज कर जाएगा इसे हम क्या बोल देते हैं, Afflux बोल देते हैं। तो पानी बह रहा था उसको रोक दिया आपने, तो पीछे की अपस्ट्रीम साइड पे वाटर का लेवल राइज हो जाएगा, उसे Afflux बोल देंगे। तो इस Afflux के कारण यहाँ का जो एरिया है वो फ्लडेड ना हो जाए। नया जो हाईएस्ट फ्लड लेवल बना, पहले हाईएस्ट फ्लड लेवल कुछ और था, जब रिवर बह रही थी तब ज्यादा से ज्यादा कितना पानी आ सकता है उसमें, और अब हाईएस्ट फ्लड लेवल उसका बढ़ गया, तो उस हाईएस्ट फ्लड लेवल से भी ऊंची दीवार आपने यहाँ पर बना ली। साधारण भाषा में आप ऐसे समझ लीजिए। स्पर्स या ग्रोयन्स क्या होंगे, आप इनको प्रोटेक्ट करने के लिए अर्दन एम्बैंकमेंट को, ये मिट्टी से अगर आपने बना रखा था तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो दीवार बना देते हैं आप ताकि ये खराब ना हो, तो वो क्या हो जाता है आपके पास, स्पर्स या ग्रोयन्स जो हैं वो कहलाते हैं। So in river spurs are provided to train flow along a specified course. A river training work is generally required when the river is, river training work कब जरूरत पड़ती है हमें, मिएंडरिंग टाइप की रिवर होती है तो उसके अंदर रिवर ट्रेनिंग वर्क की हमें जरूरत पड़ती है। Afflux क्या होता है ऑलरेडी हम बात कर चुके, जब पानी नॉर्मली फ्लो हो रहा था तो वो इस तरीके से फ्लो हो रहा था, जैसे ही आपने स्ट्रक्चर बनाया तो अपस्ट्रीम साइड पे वाटर का लेवल जो राइज कर जाता है वो क्या कहलाता है, Afflux कहलाता है। पहले के टाइम पर उस रिवर का हाईएस्ट फ्लड लेवल, सबसे ज्यादा से ज्यादा पानी कितना आ सकता है उसमें, वो ये था। अब ये बैरियर बनाने के कारण अब उसका नया हाईएस्ट फ्लड लेवल बन जाता है यहाँ पर, और ये जो राइज आया इसे हम क्या कहते हैं, Afflux कह देते हैं। इसके बाद बात आती है दोस्तों Pond Level क्या होता है। Pond Level क्या होता है, The water level required in the under sluice pocket upstream of the canal head regulator so as to feed the canal with its full supply is known as pond level. एक बार फिर से देखते हैं इसको, डायग्राम के थ्रू समझते हैं कि क्या है Pond Level. ये आपके पास, ये आपके पास अंडर स्लूइस पॉकेट है, ये वाली जो पॉकेट बन रही है ये अंडर स्लुइस पॉकेट है। इस अंडर स्लुइस पॉकेट के अंदर जो वाटर का लेवल होगा, ये वाली जो अंडर स्लुइस पॉकेट है, इस अंडर स्लुइस पॉकेट का भरा होना जरूरी है। मान लीजिए इसका हाईएस्ट लेवल इतना है, इसका लेवल कितना हो कि कैनाल जब इससे निकले, अब कैनाल को हम कहां बना देते हैं, इससे थोड़ा नीचे बना देते हैं। कैनाल को कहां बना देते हैं, यहां बना देते हैं। कैनाल मान लीजिए ऐसे निकल रही है यहां से, तो हाईएस्ट फ्लड लेवल, इस Pond Level का मतलब क्या है कि पॉन्ड जो है उसमें पानी, ये जो पॉकेट बनी इसमें पानी कितना भरा हुआ हो कि कैनाल हमेशा भरी हुई चले। अगर हम कैनाल के अंदर वाटर सप्लाई करना चाहें तो वो मैक्सिमम अमाउंट का इसके अंदर भरा हुआ चले। ये मतलब हुआ किसका, Pond Level का। तो Pond Level में हमने कहा कि water level required in the under sluice pocket, इस पॉकेट के अंदर वाटर लेवल कितना हो कि जिससे कैनाल जो है वो उसके फुल सप्लाई लेवल, FSL बोलते हैं हम। रिवर्स के केस में हम बोलते हैं फ्लड लेवल, जब वो मैक्सिमम कितना भरी हुई हो सकती है। कैनाल के केस में हम उसको बोलते हैं फुल सप्लाई लेवल। तो फुल सप्लाई लेवल का मतलब कि कैनाल को हम पूरा फुल भर के भेजें, अगर उसकी मैक्सिमम डिस्चार्ज कैपेसिटी तक भर के अगर हम उसको भेज रहे हैं तो कब भेज पाएंगे, जब इसका फुल सप्लाई लेवल इससे ऊपर Pond Level हो। ये वाला लेवल क्या आ गया, Pond Level आ गया। तो Pond Level जो है वो ऊंचा हो इसके फुल सप्लाई लेवल से, ये हम यहां पर कह रहे हैं कि this is pond level. The available head at the canal head regulator is therefore equal to difference in pond level and canal full supply level. अब आपको यहां पर दिख रहा है कि इन दोनों के मध्य जितनी दूरी है या जितना हेड प्रेजेंट है, Pond Level कितना ऊंचा है कैनाल के इससे, तो ये क्या कहलाएगा यहां पर, ये इसके लिए हेड हो जाएगा। Available head at the canal head regulator is therefore equal to difference in pond level and canal full supply level. तो कितना वो पॉन्ड भरा हुआ है उसमें से कैनाल का कितना डिफरेंस है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है अंडर स्लुइस या फिर जो Scouring sluices हैं, इनके बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, थोड़ी नीची होती हैं, यहाँ के पानी इनके अंदर स्टोर हो जाता है। अंडर स्लुइस पॉकेट बनाई किसने? अंडर स्लुइस पॉकेट बनाई इस Divide Wall ने। Divide Wall ने क्या कर दिया, इसको वियर प्रॉपर और एक तरफ अंडर स्लुइस पॉकेट, पूरे वियर को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, अंडर स्लुइस पॉकेट और वियर प्रॉपर के फॉर्म में यहां पर। तो ये आपने बना दिया यहां पर Divide Wall की मदद से ये बना दिया। क्या क्या मेन पॉइंट्स हैं जो ऑलरेडी डिस्कस ही कर चुके हैं। कंपेरेटिवली लेस टर्बुलेंट पॉकेट, ये जो पॉकेट है कम टर्बुलेंस होता है यहां पर।
A divide wall separates main weir portion from the under sluice portion. तो Divide Wall जो है इनको क्या कर रही है, डिवाइड कर रही है। Undersluices are openings provided in the weir wall in with their crest at low level. इसका लेवल नीचा होता है और उसमें ओपनिंग्स भी रहती हैं। यहाँ पर अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर ओपनिंग्स भी रहेंगी, गेट्स भी रहेंगे, जिनके थ्रू हम क्या कर देते हैं, जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो भी निकाल सकते हैं, और यहाँ पर जो भी सेडिमेंट सिल्ट जो डिपॉजिट हो रहे हैं उन्हें भी हम बाहर भेज देंगे। They are located on same side as that of off taking canal. तो जिस तरफ कैनाल है उसी तरफ पॉकेट बना रहे हैं हम यहाँ पर। As the crest of under sluice pocket is at low level, जैसा कि हमें दिख रहा है कि अंडर स्लूइस पॉकेट का क्रेस्ट जो है इसके कंपैरिजन में नीचे लेवल पे है, तो a deep channel develops towards this pocket. यहां पर एक गहरा चैनल बन जाता है इस पॉकेट की तरफ, जिसमें कि कम डिस्चार्ज भी जब आए, ड्राई वेदर जब बारिश नहीं हो रही है उस वक्त जो पानी आ रहा है वो भी आप आसानी से कैनाल में डाइवर्ट कर पाते हैं। The undersluice length of weir or barrage is divided into number of ways by piers and separate gates are installed on these ways. अर्थात इस लेंथ को यहां पर डिवाइड कर रखा है और इनके बीच में गेट्स हमने लगा दिए यहां पर। Each way can thus be open to any desired height by lifting its gate. जितना आपको ओपन करना है उतना आप ओपन कर सकते हैं गेट्स की मदद से। Each way can thus act as a gate controlled opening and will help in bypassing the excess supplies to the downstream side of the river. यहाँ वाले गेट्स जो है मदद करेंगे कितना पानी इस तरफ से जाने देना है। These openings will also help in scouring and removing the deposited silt from under sluice pocket and hence are also known as scouring sluices. तो ये जो ओपनिंग्स हैं, ये ओपनिंग मदद करेंगी कि यहाँ आके जो भी सिल्ट्स आ चुकी है, सिल्ट के पार्टिकल सेटल हो चुके हैं, उन्हें हम बाहर निकाल देंगे। अब इसको अगर ध्यान से देखें तो आप इस वाले फेस को देख रहे हैं, आप किसको देख रहे हैं, इस वाले फेस को ध्यान से देख रहे हैं। ये वाला फेस आपने जब देखा तो इसमें कैनाल जो है वो यहां से जा रही थी, ये आपकी क्या हो गई, कैनाल हो गई, इतनी कैनाल इसमें से जा रही थी। ये वाला आपका Pond Level हो गया, हाईएस्ट लेवल, तो इतना पानी एक्सेस है कैनाल में जाने देने के लिए। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि कैनाल को बिल्कुल अंडर स्लूइस का जो बिल्कुल बेड है वहां से दे देते हैं, इसमें भी हम डिस्टेंस रखते हैं। क्यों रखते हैं? ताकि यहां आके जो सिल्ट के पार्टिकल सेटल हुए उन सिल्ट के पार्टिकल्स को यहां से हम इन स्लूइसेस की मदद से बाहर निकाल देंगे। तो कैनाल को इसके बेड से तो ऊंचा रखेंगे ताकि सिल्ट यहां आके सेटल हो वो बाहर निकल जाए। Pond Level यानी कि ये जो आपका एक तरीके की जो पॉकेट बनी हुई थी, इस पॉकेट के लेवल से नीचे रखेंगे ताकि कैनाल हमेशा भरी हुई हम इसमें सप्लाई कर सकते हैं।
इसीलिए इनको Scouring sluices भी बोलते हैं। ये जो यहाँ पर हमने ओपनिंग्स दे रखी हैं इनको Scouring sluices भी कहते हैं। The crest level of the head regulator is also kept higher than the crest level of the under sluices. ये बात मैंने आपको ऑलरेडी बता दी कि कैनाल जो है यहाँ पर इसका ये लेवल इसके लेवल से ऊंचा रखा जाता है ताकि सिल्ट यहाँ आके सेटल हो जाए। The crest level of head regulator is also kept higher than the crest level of the under sluices so that silt free water is admitted into the canal through the head sluices. They help in passing the dry weather flow and low floods without dropping the weir shutters, the raising of which involves labor and time. तो ये जो स्लूइसेस होती हैं इनके थ्रू ड्राई वेदर के दौरान भी पानी निकल जाता है। इनके ऊपर जो गेट्स लगाते हैं उनको बार-बार मेंटेन करने में, रेगुलेट करने में काफ़ी टाइम और मेहनत लगती है, तो वो हम बचा सकते हैं। नेक्स्ट आता है डिस्चार्ज कैपेसिटी किस किस के ऊपर डिपेंड करती है। अब तक इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आया, लेकिन आने वाले समय में अगर कभी पूछ ले इससे रिलेटेड क्वेश्चन तो discharge capacity of the under sluices maximum of the following, design के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो किस पे डिपेंड करेगी? Twice the maximum discharge of off taking canal. इस कैनाल में ये जो आपकी अंडर स्लूइस पॉकेट है इसकी क्षमता कितनी होनी चाहिए, जितना पानी इसमें चाहिए उसका डबल कम से कम इसमें आए। Twice the maximum discharge of off taking canal, या फिर विंटर के टाइम पे जो डिस्चार्ज आ रहा है उसका मैक्सिमम उतना वो कर पाए, जब सबसे ज्यादा पानी आ रहा है तो उतने डिस्चार्ज को वो एकोमोडेट कर पाए, या फिर 20% of the maximum flood discharge, 20% of the maximum flood, पूरा रिवर के अंदर जो भी आ रहा है या फ्लड डिस्चार्ज है उसका 20% को कम से कम वो एकोमोडेट कर पाए। विंटर के टाइम जितना डिस्चार्ज आएगा यहाँ पर वो मैक्सिमम वाला जितना आ सकता है उसको एकोमोडेट कर पाए, या फिर कैनाल में जितना जाने देना है उसका ट्वाइस वो कर पाए। Clear? I repeat once again, जितना कैनाल में पानी देना है मैक्सिमम से मैक्सिमम उसका डबल इसकी कैपेसिटी होनी चाहिए। विंटर्स के टाइम यहां पर जितना डिस्चार्ज आएगा और मैक्सिमम से मैक्सिमम कितना आ सकता है उसको एकोमोडेट कर पाए। 20% ऑफ मैक्सिमम फ्लड डिस्चार्ज वो कर पाए। इनके अकॉर्डिंग हम उनको डिजाइन करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पोर्शन आता है Divide Wall, जो यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है कि ये Divide Wall हमने कंस्ट्रक्ट कर दी ताकि हम एक तरफ अंडर स्लूइस पॉकेट बना पाए, दूसरी तरफ वियर प्रॉपर जो है वो रह जाए, और Divide Wall के साथ साथ में Fish Ladder हमने बनाई हुई होती है। तो divide wall is a long masonry या फिर कंक्रीट, मैसनरी भी हो सकती है, ईंट और आप मोर्टार से भी बना सकते हैं, ब्रिक्स एंड मोर्टार को यूज करके, या फिर आप कंक्रीट से भी बना सकते हैं। वॉल आपने कंस्ट्रक्ट कर दी जिससे कि आप वियर प्रॉपर को सेपरेट कर पाए अंडर स्लूइस पॉकेट से। अब इसका काम क्या होता है, एक तो हो गया सेपरेशन का, दूसरा काम क्या करेंगी ये, जब पानी यहां से बह के आ रहा है और इस तरीके से लेटरल टर्बुलेंस होगा, लेटरली साइड्स में अगर वो टकराएगा तो वो कम नुकसान पहुंचाए, यहां पर टर्बुलेंस कम हो तो ये Divide Wall की मदद से भी ये हो जाता है यहां पर। तो ये Divide Wall जो है साइडवेज वाला जो टर्बुलेंस है उसको भी रिड्यूस करती है यहां पर। Divide Wall कहां तक जाती है? Divide wall extends on upstream side of beyond the beginning of canal head regulator. Canal का हेड रेगुलेटर जहां से शुरू हो रहा था इससे थोड़ा सा आगे ले जाके हम यहां पर छोड़ते हैं इसको। कैनाल का हेड रेगुलेटर जहां पे शुरू हो रहा था उससे थोड़ा सा आगे जाके हम इसको छोड़ते हैं। और कहां तक होता है? It extends up to the end of loose protection of the under sluices. Undersluices से भी आगे ले जाके इसको हम Divide Wall को खत्म करते हैं। Top width of the divide wall is 1.5 to 2.5 meters. Top width जो होती है Divide Wall की 1.5 से 2.5 मीटर्स तक होती है। क्या क्या फंक्शन होते हैं? पहला ऑलरेडी बात कर ली, वियर प्रॉपर को अंडर स्लूइसेस से सेपरेट करना। Second point, it helps in providing a comparatively less turbulent pocket near the canal head regulator, resulting in deposition of silt. वो अंडर स्लूइस पॉकेट की बात कर रहा है यहां पर। थर्ड पॉइंट कह रहा है divide wall may keep the cross currents if at all they are formed away from the weir. Cross currents lead to vorticity and deep scours and therefore prove dangerous to weirs. यहाँ पर जब पानी बहता हुआ आ रहा था तो क्रॉस करंट्स ऐसे साइडवेज डायरेक्शन के अंदर जो करंट्स बनते हैं जो कि इन स्ट्रक्चर्स को नुकसान पहुंचा सकते हैं उसको ये रिड्यूस कर देता है, Divide Wall उसको रिड्यूस कर देगा। A divide wall is provided, कहां प्रोवाइड किया जाता है? SSC में कैसे क्वेश्चन आते हैं देख लीजिए, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। टॉपिक क्या था और क्वेश्चन कैसा आया? Divide Wall कहां प्रोवाइड करते हैं? जो आपका वियर था उसके परपेंडिकुलर, ये वियर था इसके परपेंडिकुलर, तो perpendicular to the axis of weir, ऐसा सिंपल सा क्वेश्चन आपका आया। A divide wall is provided at right angle to the axis of weir. To form still water pocket in front of canal head following is constructed. Divide wall बनाते हैं ताकि जो वियर था पूरा उस वियर को आपने एक अंडर स्लूइस वाला पॉकेट और दूसरा वियर प्रॉपर वाला पोर्शन आप इसका बना पाए Divide Wall की मदद से। अब बात आती है Fish Ladder की। Fish Ladder जो आपको यहां पर दिखाई दे रही है, ये Fish Ladder बनाने का क्या पर्पज है, क्यों Fish Ladder हमने बनाई? तो फिश जो है वो क्या करेगी, वाटर के अंदर ऊपर से नीचे, अपस्ट्रीम से डाउनस्ट्रीम डायरेक्शन में और डाउनस्ट्रीम से अपस्ट्रीम जो है उनमें वो चलती रहती हैं, वो मूव करती हैं। यहां पर क्यों करती हैं?
A fish ladder is generally provided to enable the fish ascend the headwaters of the river and thus reaching their spawning grounds for breeding and to follow their migratory habits in search of food. खाने की तलाश में या फिर उनकी ब्रीडिंग रिप्रोडक्शन का जो प्रॉपर एनवायरनमेंट है, टेम्परेचर है, उसकी तलाश में वो मूव करती हैं। तो ऊपर से नीचे तो आसानी से वो आ जाती हैं, अपस्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम तो वो आ जाएंगी अगर हमने ऐसे स्ट्रक्चर बनाए तो, लेकिन नीचे से ऊपर वो नहीं जा पाती हैं इन स्ट्रक्चर्स की वजह से, तो यहाँ पे वो टकरा टकरा के उनकी डेथ हो जाती है। तो इसीलिए एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाते हैं हम जिसमें से फिश जो है वो आसानी से मूव कर पाए यहाँ पर। तो इंडिया के अंदर अगर हम बात करें तो एनाड्रोमस फिश जो होती है वो अपस्ट्रीम से डाउनस्ट्रीम जाती है विंटर की शुरुआत में, गर्मी की तलाश में, वार्मथ की तलाश में, और वापस आ जाती है मानसून से पहले क्लियर वाटर के लिए। तो अगर आपने Fish Ladder नहीं बनाई तो आप वो क्या करेंगी, वो फिश आएंगी इन स्ट्रक्चर से टकराती रहेंगी और उनकी क्या हो जाएगी, यहीं पर डेथ हो जाएगी। तो fish life, aquatic life impact ना हो, इसके लिए हम यहाँ पर कंस्ट्रक्ट कर देते हैं Fish Ladder. Migratory fishes are known as anadromous fish, move from one part of the river to another part according to the season and in search of food, warmth. In India, only one such migratory fish is found and this species is known as Hilsa. Fish ladder is provided on the side of, किसके साइड में बनाते हैं Fish Ladder? थोड़ी सी देर पहले हमने देखा Divide Wall के साइड में हम बनाते हैं। Then comes Canal Head Regulator. अब किसकी बात हो रही है यहाँ पर? हमने कहां तक पढ़ लिया? हमने पढ़ लिया पानी यहां से आ रहा था, ये DIVERSION HEADWORK हो गया। अब हम पढ़ रहे हैं इस पोर्शन को, कैनाल का जो हेड है उसको रेगुलेट करेंगे, यहाँ कितना पानी जाने देना है इसको रेगुलेट कर रहे हैं। तो Canal Head Regulator की यहां पर बात हो रही है, तो Canal Head Regulator हम देखेंगे कैनाल की हेड के ऊपर, यहाँ पर Canal Head Regulator की बात कर रहे हैं। तो अभी तक जो हमने डायग्राम देखा उस डायग्राम के अंदर हमें ये दिख रहा था कि रिवर जो आ रही थी जिस डायरेक्शन में, उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हमने यहाँ पर कैनाल को दे रखा था। लेकिन एक्चुअल में क्या होता है, थोड़ा सा हम एंगल दे देते हैं यहाँ पर जो कि 90 से 110 डिग्री के बीच में होता है। परपेंडिकुलर बिल्कुल रखने के बजाय ये कैनाल जो है इसका हेड बिल्कुल परपेंडिकुलर रखने के बजाय हम क्या कर देते हैं, इसे लगभग 90 से 110 डिग्री के ऊपर रख देते हैं ताकि पानी जो है वो आसानी से इधर डाइवर्ट हो जाए। आप ऐसे इमेजिन कर लीजिए सिंपल एक रोड की तरीके से कि आपको किसी रोड पे जाना था तो एक तो आप बिल्कुल सीधा सीधा जाते और फिर एकदम शार्प राइट टर्न लेते, एक आपने यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको टर्न प्रोवाइड कर दिया जाए, कर्व प्रोवाइड कर दिया जाए तो आसानी हो जाती है। इसी तरीके से यहाँ पे हमने 90 से 110 डिग्री एंगल हमने ले लिया, जिससे कि कैनाल का जो पानी है, कैनाल में जो पानी जाए वो आसानी से जल्दी जल्दी चला जाए। Canal head regulator is a structure constructed at the head of canal. ये कैनाल जा रही है आपकी और इस कैनाल का हेड जो है यहाँ पे आपने ये बना दिया।
इसके अंदर पियर्स होंगे, यहाँ पर पिलर्स बना रखे हैं आपने, यहाँ पर पियर्स बना रखे हैं आपने जो कि सपोर्ट करेंगे गेट्स को। अब आप थ्री डी में थोड़ा सा इमेजिन करिए कि अगर आप यहाँ पे खड़े हैं और आप देख रहे हैं ऐसे, तो आपको क्या दिखेंगे, ऐसे पियर्स दिखेंगे और इन पियर्स के बीच में यहाँ पर गेट लगे हुए होंगे जो कि पानी को रेगुलेट करेंगे, कितना पानी जो है इसके अंदर जाने देना है। अगर आप यहाँ से ऐसे देख रहे हैं तो इसके हेड के ऊपर गेट्स यहाँ पर लगे हुए हैं। It consists of number of spans separated by piers which support the gates provided for regulation of flow into the canal. The regulator is preferably aligned to at 90 to 110 degree for providing smooth entry of water into the regulator. Water from the undersluice pocket is made to enter in the regulatory base. आपको पता है ये पूरी अंडर स्लूइस पॉकेट है, यहाँ पर इसका पानी इसके अंदर आने दिया जाता है। यहाँ पर maximum height of these gated openings will be equal to the difference of pond level and crest level of the regulator. अब ये जो ओपनिंग आपने बनाई, अब हमें चलना पड़ेगा यहां पर, ये कैनाल जा रही थी, इन कैनाल की ओपनिंग की अगर हम बात करें तो इनकी हाइट मैक्सिमम से मैक्सिमम कितनी हो सकती है, ये आपका Pond Level था, तो आप ये जो कैनाल यहां से अगर लेके जा रहे हैं तो इसमें जो भी आपने पियर्स बना दिए, ओपनिंग्स बना दी, तो इनकी मैक्सिमम हाइट कितनी हो सकती है, इसी के बारे में वो कह रहा है maximum height of these gated opening या जो आपके हेड्स बना रखे हैं sluice head will be equal to difference in pond level and crest level of the regulator. जो भी रेगुलेटर का टॉप है और Pond Level है वहां तक की उसकी हाइट हो सकती है, यहां तक आप इनको प्रोवाइड कर सकते हैं। बेसिक फंक्शंस क्या क्या होंगे Canal Head Regulator के? रेगुलेट्स द वाटर, कितना कैनाल में पानी जाने देना है, सिल्ट की एंट्री को कंट्रोल करेगा, prevents river flood from entering the canal, जितना पानी कैनाल में जाने देना है उतना ही जाएगा, ऐसा नहीं है रिवर में बहुत ज़्यादा पानी आ गया तो बहुत ज़्यादा पानी कैनाल में चला जाए, पता लगे हमारी कैनाल की जो कैपेसिटी थी उससे ज़्यादा पानी उसमें आ गया और उसके कारण कैनाल टूट जाए, उसमें डैमेज हो, तो ये हम नहीं होने देंगे। इसके लिए Canal Head Regulator जो है वो ज़रूरी है। Structure which is built to divert the river water into canal is known as headworks या फिर DIVERSION HEADWORK हम बनाते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास ब्रेस्ट वॉल क्या होती है। देखिए ब्रेस्ट वॉल की अगर हम बात करें तो ये आपका Pond Level था, इस Pond Level के ऊपर भी अगर पानी ज्यादा आ जाए और वो कैनाल के अंदर ना जाने पाए तो इसके लिए हम यहां पर क्या बना देते हैं, ब्रेस्ट वॉल जो है वो कंस्ट्रक्ट कर देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा वाला पानी है वो इस तरफ इसमें से ना जाने पाए। तो दोबारा से देखते हैं इसको। Breast wall is RCC wall provided from the pond level up to river highest flood level. River का जो हाईएस्ट फ्लड लेवल है वहां तक हम बनाते हैं Pond Level से, ताकि एक्स्ट्रा जो पानी है वो उसके ऊपर से ना जाने पाए।
Breast wall spans for the entire length of the regulator and will rest over the piers of regulatory base. जो रेगुलेटरी बेस है आपकी, या जो आपने, आप ये कह लीजिए कि आपने इस तरीके से यहाँ पर ब्रेस्ट वॉल अगर बना दी, आपने यहाँ पर ये ब्रेस्ट वॉल कंस्ट्रक्ट कर दी, ये आपका Pond Level था, यहाँ पे रिवर का हाईएस्ट फ्लड लेवल है, रिवर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कितनी भरी हुई हो सकती है। यहाँ पे आपने रेगुलेटर्स जो हैं इनके लिए पियर्स बनाए थे, गेट्स बना दिए नीचे आपने कैनाल के अंदर कितना पानी जाने देना है उसको रेगुलेट करने के लिए, तो इनके ऊपर ये ब्रेस्ट वॉल जो है रेस्ट करेगी और पूरे एंटायर स्पान पे बनेगी। Breast wall is subjected to vertical self weight and horizontal water pressure acting against it from the upstream side. Breast wall के ऊपर एक तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वाटर का प्रेशर लगेगा, एक उसका खुद का सेल्फ वेट लगेगा, उसके लिए हम यहाँ पर उसको कंस्ट्रक्ट करते हैं। वियर और barrage regulation and silt control. Silt control कैसे कैसे हो सकता है? सिल्ट कंट्रोल एक तो तब हो सकता है जब पानी जो है उसके अंदर टर्बुलेंस कम हो जाए। सिल्ट का मतलब सेडिमेंट के पार्टिकल, वो कब सेटल होंगे, कब वो अलग होंगे पानी से, जब वहां पर टर्बुलेंस कम हो, स्टिल कंडीशन हो। स्टिल का मतलब रुक जाए, पानी थोड़ी देर के लिए थम जाए, तब होगा कि पार्टिकल्स जो है वो सेटल हो जाएं, फिर उनको निकाला जा सके यहाँ पर। तो पहली कंडीशन जो है वो हो सकती है स्टिल पॉन्डिंग। दूसरी सेमी ओपन फ्लो रेगुलेशन, जब फ्लो कर रहा है तब धीरे धीरे वो सेटल हो जाए। इस केस में हमारे बात करें अगर तो स्टिल पॉन्ड रेगुलेशन के अंदर हम क्या कहते हैं, जो आपकी अंडर स्लूइस पॉकेट है उसके गेट हम बंद रखते हैं। जैसे जो पानी आया ये अंडर स्लूइस पॉकेट थी और इसके थ्रू हमने यहाँ पर बाहर कैनाल जो है वो निकाल रखी है। अब इसके यहाँ पे जो गेट्स थे नीचे गेट, इनको कर देंगे हम बंद ताकि इनके थ्रू पानी ना जाए। इनको बंद कर दिया तो अब इस पॉकेट में पानी सिर्फ कैनाल में जा रहा है, यहाँ पे पानी रिलेटिवली स्टेबल है, तो इसमें से सिल्ट के पार्टिकल्स नीचे जो हैं वो क्या हो जाएंगे, यहाँ पर सेटल हो जाएंगे। In this method of regulation, all the gates of undersluices are kept closed while the canal is running. Hence, the undersluice pocket draws only as much discharge as is required for the canal. तो इस अंडर स्लूइस पॉकेट में पीछे से रिवर से उतना ही पानी आएगा जितना कैनाल में जाएगा, तो कम यहां पर टर्बुलेंस होगा। अगर आप ऐसे मानिए कि अंडर स्लूइस पॉकेट वाले गेट भी खुले थे तो यहां से भी पानी बह रहा है, ऊपर से भी बह रहा है, तो ज्यादा टर्बुलेंस हो जाएगा। अब इनको बंद कर दिया तो सिर्फ उतना ही पानी आएगा जितना कैनाल में जा रहा है, तो रिलेटिवली टर्बुलेंस कम हो जाएगा। तो ये मेथड यूजफुल है to control the amount of silt entering the canal. This method is only possible when the crest of the canal head regulator is high above the upstream floor of the under sluices. अर्थात ये जो आपका अंडर स्लूइस का फ्लोर था, इससे आपकी कैनाल का जो क्रेस्ट है ये ऊंचा हो तभी पॉसिबल है, तभी यहाँ पे आके सिल्ट सेटल हो पाएगी, साफ पानी ऊपर ऊपर से निकल पाएगा। ये होगी स्टिल पॉन्ड कंडीशन। नेक्स्ट आती है सेमी ओपन फ्लो रेगुलेशन। तो इसके अंदर सिल्ट की एंट्री में प्रॉपर कंट्रोल नहीं होता है क्योंकि टर्बुलेंस कुछ ना कुछ तो क्रिएट हो ही जाता है जब वाटर फ्लो करता रहेगा कंटिन्यूअसली।
फिर आता है Silt Excluder और Silt Extractor. इन दोनों के बारे में बात करें दोस्तों तो बहुत सिंपल है, इनको याद रखना। Silt Excluder का मतलब है कि एक्सक्लूड कर देना, किसी चीज को पहले ही बाहर कर देना, उसको पहले ही बाहर कर देना, एक्सक्लूड कर देना। तो कैनाल के अंदर पानी पहुंचा नहीं है, उससे पहले ही हमने सिल्ट को एक्सक्लूड कर दिया, तो वैसे डिवाइसेस क्या कहलाते हैं, Silt Excluder. Silt Extractor, आप किसी चीज को एक्सट्रैक्ट कब करते हो? आप अगर ओर में से, आपके पास जो मिनरल्स होते हैं, जो ओर होती हैं, उसमें से आप मेटल्स निकालते हैं तो आप एक्सट्रैक्ट करते हैं ना, उसमें वो प्रेजेंट है ऑलरेडी, मिक्स्ड है उसमें, और तब आप उसको निकाल रहे हैं। या फिर जैसे आप लैपटॉप के अंदर पेन ड्राइव जो है वो इंसर्ट करते हैं तो वो ऑलरेडी इंसर्टेड है, तभी आप उसको इजेक्ट कर रहे हैं। तो जैसे आपकी सीडी डीवीडी ये होती थी, तो इनमें आप क्या करते थे, इजेक्ट का बटन होता था, तो ऑलरेडी वो उसके अंदर एंटर्ड है, तब आप उसे इजेक्ट कर रहे हैं, तब आप उसे बाहर निकाल रहे हैं। तो उसी तरीके से सिल्ट को एक्सट्रैक्ट करना या इजेक्ट करना, मतलब कैनाल में ऑलरेडी सिल्ट जा चुकी है, पानी के साथ सिल्ट ऑलरेडी कैनाल में जा चुकी है, अब उसे वहां से हमें एक्सट्रैक्ट करना है, तो ये आपके पास Silt Extractor होता है। Silt Excluder के अंदर पानी में गई नहीं है सिल्ट, कैनाल के अंदर जो पानी जा रहा है उसमें नहीं गई, पहले ही उसको निकाल दिया, क्लियर वाटर ही कैनाल के अंदर गया। Silt Extractor या सिल्ट इजेक्टर जो है कैनाल के हेड के आगे बनाएंगे हम, ताकि कैनाल के अंदर जो पानी आ चुका, जिसमें सिल्ट आ चुकी, अब उसको हम इजेक्ट कर पाए वहां पर। तो ये दोनों के अंदर डिफरेंस है, दोनों में से बेहतर कौन सा है? तो Silt Extractor जो है या फिर सिल्ट इजेक्टर, जो कैनाल में सिल्ट जा चुकी तब हम निकाल रहे हैं, वो ज्यादा बेटर है। वो ज्यादा बेटर क्यों है? क्योंकि जो कैनाल का हेड था, यहां से जब पानी निकला, कैनाल के हेड से यहां से जब पानी निकला, तो आगे जाके थोड़ा टर्बुलेंस जो है वो कम हो जाता है, टर्बुलेंस कम हो जाता है एज कंपेयर टू यहाँ का टर्बुलेंस। तो यहाँ पर जो सिल्ट निकलती है वो ज्यादा एफिशिएंट नहीं निकलती है, ज्यादा बेटर वे के अंदर ज्यादा सिल्ट निकाल पाएंगे हम जितनी यहाँ निकल पाती है। तो सिल्ट इजेक्ट करते हैं, यहाँ आके हम क्या कर देंगे, सिल्ट इजेक्टर्स का यूज करेंगे, तो उस केस में ये ज्यादा बेटर है। पूरी अंग्रेजी वाली कहानी यही लिखी हुई है। The chances of less disturbance and that of providing a smooth approach channel can be better attained in a canal rather than in the river bed. River के बेड में हम ऐसा स्ट्रक्चर बनाएं सिल्ट को निकालने का, उससे बेटर है कैनाल में बनाएं, तो वहां पे हम ज्यादा अच्छे से उसको एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे। Entry of silt into the canal is controlled by silt excluder. Canal में जाए ही ना, इसके लिए तो Silt Excluder यूज करेंगे। ऑलरेडी एंटर हो चुका है, फिर उसको हम किसकी मदद से निकालते हैं, इजेक्टर की मदद से। तो सिल्ट इजेक्टर जो होता है वो कहां प्रोवाइड किया जाता है, it is provided In the canal, in the head reach, canal के अंदर ही प्रोवाइड करेंगे, हेड वाले रीच के अंदर, इसी रीजन के अंदर। यहाँ पे कैनाल का हेड है, इसी रीजन के अंदर, इसी रीच के अंदर हम यहाँ पर सिल्ट इजेक्टर बना देते हैं। लेकिन कहाँ बनाते हैं? इन द कैनाल बनाते हैं, रिवर में नहीं बनाते हैं। Which of the following controls the entry of silt and prevent river floods from entering the main canal? Silt को कंट्रोल करता है और फ्लड जो है वो आने नहीं देता। हेड वर्क जो है वो हम बनाते हैं। Which of the following is not a part of diversion headwork? Barrage पढ़ा हमने, Divide Wall पढ़ा, हेड रेगुलेटर पढ़ा, डिस्ट्रीब्यूटरी नहीं है। नेक्स्ट आता है failure of weirs on permeable foundation. चलो यहां से कल पढ़ेंगे, इतना बहुत है आज के लिए। थोड़ी कहानी कहानी चल रही है, न्यूमेरिकल पोर्शन जो है वो इतना है नहीं, अभी के लिए इतना ही रखते हैं और नेक्स्ट सेशन के अंदर इसको आगे कंटिन्यू करेंगे, FAILURE OF WEIRS, और फिर उसके बाद हम बात करेंगे क्रॉस ड्रेनेज। एक रिवर जो आ-, आप मान लीजिए रिवर की कोई स्ट्रीम ऐसे जा रही है और कैनाल ऐसे जा रही है, तो उन दोनों के पानी को आपस में आप कैसे क्रॉस करवाएंगे उसकी बात करेंगे उस टॉपिक के, मतलब नेक्स्ट सेशन के अंदर। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और अगर आपने Civil 101 को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक का बटन आपको दिख रहा है उसको प्रेस कर दीजिए और वीडियो स्ट्रीम खत्म होने के बाद जो भी आपके वैल्यूएबल इनपुट सजेशंस हैं वो भी आप हमें ज़रूर बताएं। Thank you so much. मेरा नाम है Sandeep Jyani और Unacademy की स्पेशल क्लास के लिए इनवाइट कोड आप यूज़ कर सकते हैं संदीप डबल वन। 3 बजे हमारी मेंस की क्लास होगी जिसमें सॉइल के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं और शाम को 8 बजे जो अभी हम पढ़ रहे हैं उसी का practice session. Thank you so much, take care, bye bye.